नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel SSC REED पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम reasoning के 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं जो आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों ये reasoning का प्रैक्टिस सेट नंबर वन है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों हमारा पहला प्रश्न है, देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, दिए गए विकल्पों में संबंधित संख्या चुनिए। दोस्तों यहाँ पर हमें बताना है कि यहाँ पर दोस्तों जिस प्रकार तेईस का संबंध यहाँ पर बहत्तर से है, उसी प्रकार हमें बताना है कि यहाँ पर अड़तीस का संबंध किस संख्या से होगा। अब आप सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले आप ये सोचेंगे कि यहाँ पर तेईस से दोस्तों हम बहत्तर कैसे ला सकते हैं। जो तरीका दोस्तों आप इसमें लगाएंगे वही सेम तरीका यहाँ पर भी लगेगा। अब दोस्तों क्या करेंगे हम, अगर हम तेईस का गुणा दोस्तों क्या करते हैं, तेईस तिया उनहत्तर, यानी कि तेईस का गुणा हम तीन से कर देते हैं तो तेईस तिया कितना होता है दोस्तों यहाँ पर उनहत्तर हो जाएगा। और उनहत्तर में दोस्तों हम क्या करें, यहाँ पर प्लस अगर हम तीन कर देते हैं तो कितना हो जाएगा यहाँ पर बहत्तर हो जाएगा, जो कि दोस्तों लिखा गया है यहाँ पर बहत्तर। उसी सेम प्रकार से दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर अड़तीस का गुणा क्या कर देंगे, हम तीन से कर देंगे। तो अड़तीस का गुणा जब हम तीन से करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा यहाँ पर, जब अड़तीस का गुणा आप तीन से करेंगे तो तीन अठे चौबीस हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों तीन त्रिका नौ, नौ दो कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा, यानी कि दोस्तों एक सौ चौदह हो जाएगा। और एक सौ चौदह में दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस तीन कर देंगे, जिस प्रकार दोस्तों हमने इसमें किया था। क्या करेंगे, तीन प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर एक सौ सत्रह हो जाएगा। देखेंगे दोस्तों एक सौ सत्रह किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न की ओर। दोस्तों दूसरे प्रश्न को देखिए। दूसरा प्रश्न यहाँ पर वेन डायग्राम से रिलेटेड प्रश्न दिया गया है, तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है उस वेन आरेख का चयन करें जो दिए गए वर्गों को बेहतर ढंग से दर्शाता है। अगर दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो तीन शब्द दिए गए हैं, क्रिकेट, यहाँ पर खिलाड़ी, क्रिकेटर, बल्लेबाज। तो यहाँ पर इन्हीं तीनों शब्दों के बीच हमें संबंध बताना होता है और यहाँ पर कैसे इसका वेन डायग्राम बनेगा। तो यहाँ पर कैसे आप सॉल्व करेंगे, सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे तो जो खिलाड़ी होते हैं दोस्तों, खिलाड़ी के अंतर्गत ही क्या आते हैं, यहाँ पर क्रिकेटर आते हैं और क्रिकेटर के अंतर्गत क्या आते हैं, यहाँ पर बल्लेबाज आते हैं। तो इसका वेन डायग्राम कैसे बनेगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर खिलाड़ी का एक सर्कल बनाएंगे, यानी कि खिलाड़ी के अंतर्गत क्या आते हैं, यहाँ पर क्रिकेटर आते हैं। तो क्रिकेटर इसके अंतर्गत हो जाएगा, यानी कि इसके अंदर क्रिकेटर हो जाएगा। और यहाँ पर क्रिकेटर के अंतर्गत ही क्या आते हैं दोस्तों, यहाँ पर बल्लेबाज आते हैं। तो बल्लेबाज क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर क्रिकेटर के अंतर्गत हो जाएगा। तो देखेंगे दोस्तों इस टाइप का वेन डायग्राम किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न की ओर।
दोस्तों तीसरे प्रश्न को देखिए। तीसरा प्रश्न नंबर सीरीज से संबंधित प्रश्न दिया गया है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, वीडियो को रोक करके आपको इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की प्रैक्टिस जरूर करना है। तो यहाँ पर दिया गया है अनुपस्थित संख्या ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो एक सीरीज दी गई है और सीरीज के आगे एक क्वेश्चन मार्क है और इसी क्वेश्चन मार्क जो है कौन सी संख्या आएगी हमें बताना है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, अगर दोस्तों हम इस क्वेश्चन को अंतर के आधार पर सॉल्व करें तो यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर अंतर निकालेंगे। तो दो से दोस्तों यहाँ पर दस हुआ है तो यहाँ पर आठ बढ़ा है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर दस से तीस हो गया है तो यहाँ पर बीस बढ़ गया है। उसके बाद आप देखेंगे तो तीस से अड़सठ हो गया है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर अड़तीस बढ़ गया है। तो अगर हम दोस्तों अंतर के आधार पर देखें तो इस क्वेश्चन को हमें कोई सॉल्व करने का कोई तरीका नहीं मिल रहा है, तो हम कोई दूसरा तरीका लगाएंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अगर आप देखेंगे इन संख्याओं को ध्यान से तो ये क्या है दोस्तों, ये किसी न किसी संख्या के क्यूब के करीब हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो अगर हम एक का क्यूब करते हैं दोस्तों, एक का क्यूब करते हैं और प्लस वन कर देते हैं, यानी कि दोस्तों जितना का हमने क्यूब किया है उतना ही हमें प्लस करना है। तो एक का क्यूब एक होता है और प्लस वन कर देंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो यहाँ पर दो लिखा गया है। उसी सेम प्रकार से हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब दो का हम क्यूब करेंगे, दो का हम क्यूब करते हैं तो कितना हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर दो का हम क्यूब करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। दो का क्यूब आठ होता है और आठ में हम प्लस दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, दस हो जाएगा। तो यहाँ पर दस दिया गया है। उसी सेम प्रकार से हम क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर तीस दे रखा है तो क्या करेंगे हम, तीन का क्यूब करेंगे। तीन का क्यूब कितना होता है दोस्तों, यहाँ पर तीन का क्यूब होता है सत्ताईस, और सत्ताईस में दोस्तों हम क्या करेंगे, प्लस तीन कर देंगे, यानी कि तीन का क्यूब करेंगे फिर हम तीन को प्लस कर देंगे। तो तीन का क्यूब यहाँ पर करेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा और सत्ताईस में प्लस तीन करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर तीस हो जाएगा। उसी सेम प्रकार से हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब आगे चार का क्यूब करेंगे तो चार का क्यूब कितना होता है दोस्तों, चौंसठ होता है, और चौंसठ में प्लस चार कर देंगे तो कितना हो जाएगा, अड़सठ हो जाएगा। तो यहाँ पर अड़सठ दे रखा है। अब आगे क्या होगा हमसे पूछ रहा है। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सीरीज क्या चल रहा है, पहले हमने एक का क्यूब किया, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब। उसी प्रकार अब हम आगे क्या करेंगे, पाँच का क्यूब करेंगे। तो पाँच का हम क्या करेंगे, क्यूब करेंगे। तो पाँच का क्यूब कितना होता है दोस्तों, एक सौ पच्चीस होता है। एक सौ पच्चीस में दोस्तों हम क्या करेंगे, प्लस पाँच कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ तीस हो जाएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क जो वैल्यू है दोस्तों ये क्या हो जाएगी, एक सौ तीस हो जाएगा। तो एक सौ तीस देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। चौथे प्रश्न को देखिए दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित पद चुनिए। दोस्तों यहाँ पर हमें बताना है कि जिस प्रकार ई एल क्यू जेड का संबंध दोस्तों ए जे ओ वी से है, उसी प्रकार हमें बताना है वी एक्स टी डी का संबंध किस अक्षर से होगा। अब आप सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले आप ये सोचेंगे कि यहाँ पर ई एल क्यू जेड से दोस्तों यहाँ पर ए जे ओ वी किस प्रकार से लिखा है। तो यहाँ पर दोस्तों लॉजिक क्या लगा है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इनका जो यहाँ पर जो अक्षर दिए गए हैं इनका विपरीत अक्षर यहाँ पर लिखा है, और वो भी कैसे लिखा है दोस्तों, उल्टे क्रम में। यानी कि दोस्तों यहाँ पर ई दोस्तों यहाँ पर दिए गया तो ई का विपरीत अक्षर क्या होता है, यहाँ पर वी होता है, तो यहाँ पर वी एकदम लास्ट में दे दिया है। तो यहाँ पर यल का विपरीत अक्षर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ओ होता है। क्यू का विपरीत अक्षर दोस्तों यहाँ पर जे होता है, और जेड का विपरीत अक्षर दोस्तों ए होता है। तो यहाँ पर देखेंगे तो विपरीत अक्षर लिखा गया है। उसी प्रकार आप देखेंगे दोस्तों क्या करें, यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ पर पहले क्या हो जाएगा, वी का विपरीत अक्षर लिखेंगे। वी का विपरीत अक्षर क्या होता है, यहाँ पर ई होता है, तो ई एकदम लास्ट में रहेगा, तो ई हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद आप देखेंगे तो यक्स का विपरीत अक्षर क्या होता है, यहाँ पर सी होता है, तो यहाँ पर सी लिख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर टी का विपरीत अक्षर दोस्तों यहाँ पर जी होता है, तो यहाँ पर जी लिख लेते हैं। उसके बाद दोस्तों डी का विपरीत अक्षर क्या होता है, यहाँ पर डब्लू होता है, तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों डब्ल्यू जी सी ई किस ऑप्शन में है, तो डब्ल्यू जी सी ई किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न की ओर। दोस्तों पांचवें प्रश्न को देखिए। पांचवा प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग से संबंधित प्रश्न दिया गया है, तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे, उसके बाद हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है यदि एक कोड भाषा में एम ओ एन के ओ को दोस्तों यहाँ पर सत्तावन तिरसठ सात लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में के एल जे एम एन को किस प्रकार लिखा जाएगा। अब दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे एम ओ एन के ओ से दोस्तों पाँच सात छः तीन सात किस प्रकार से लिखा है, तो यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे। अगर दोस्तों हमें नहीं समझ में आ रहा आपको कैसे सॉल्व करें, तो क्या करेंगे, यहाँ पर पहले यहाँ पर दिया गया जो अक्षर उसका हम क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे। नंबरिंग करने का मतलब दोस्तों यहाँ पर यम दोस्तों ए बी सी डी में कितने नंबर पे आता है, तो तेरह नंबर पे आता है। और उसके बाद देखेंगे ओ दोस्तों कितने नंबर पे आता है, पंद्रह नंबर पे आता है। एन दोस्तों कितने नंबर पे आता है, चौदह नंबर पे आता है। उसके बाद आप देखेंगे के दोस्तों ग्यारह नंबर पे आता है, और ओ दोस्तों कितने नंबर पे आता है, यहाँ पर पंद्रह नंबर पे आता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो दिया गया है, तो यहाँ पर तेरह, पंद्रह, चौदह, ग्यारह और पंद्रह दिया है। लेकिन दोस्तों हमें लाना क्या है, यहाँ पर पाँच सात छः तीन सात लाना है। तो यहाँ पर कैसे लाएंगे, उसके बाद आप देखेंगे हम क्या करेंगे, यहाँ पर अगर हम दोस्तों तेरह में से आठ को माइनस कर देते हैं, इसमें से हम आठ घटा देते हैं तो कितना हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों पाँच हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम इसमें भी क्या करेंगे, यहाँ पर आठ माइनस कर देते हैं, तो पंद्रह में से जब हम आठ को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर सात हो जाएगा।
चौदह में से दोस्तों आठ को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर छः हो जाएगा। और ग्यारह में से दोस्तों आठ को माइनस करेंगे तो तीन हो जाएगा और आठ को दोस्तों यहाँ पर पंद्रह में से माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर सात हो जाएगा। तो अगर आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर क्या प्राप्त हुआ हमें पाँच सात छः तीन सात, तो यहाँ पर पाँच छः पाँच सात छः तीन सात हमें मिल गया है, जो कि दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। उसी सेम प्रकार से हम क्या करेंगे दोस्तों, इनका हम नंबरिंग करेंगे और उनमें से हम क्या करेंगे आठ को माइनस कर देंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा। तो के दोस्तों ग्यारह नंबर पे आता है तो यहाँ पर ग्यारह लिखते हैं और यल दोस्तों बारह नंबर पे आता है तो बारह हम लिख लेते हैं। जे दोस्तों दस नंबर पे आता है, यम दोस्तों यहाँ पर तेरह नंबर पे आता है और यन चौदह नंबर पे आता है। अब हम क्या करेंगे, सभी में से हम क्या करेंगे आठ को माइनस करेंगे। तो ग्यारह में से आठ गया दोस्तों कितना हो जाएगा यहाँ पर तीन हो जाएगा और बारह में से आठ को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर चार हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दस में से आठ को घटाएंगे तो यहाँ पर दो हो जाएगा और उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर तेरह में से आठ को माइनस करेंगे तो यहाँ पर पाँच हो जाएगा और यहाँ पर चौदह में से आठ को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर छः हो जाएगा। तो यहाँ पर चौंतीस चौंतीस पच्चीस छः किस ऑप्शन में देखेंगे तो चौंतीस पच्चीस छः ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों प्रश्न नंबर छः को देखिए, यहाँ पर दिया गया है अंग्रेजी वर्णमाला में यदि बी का स्थान डी हो जाए और सी का आई तो डी का क्या होगा हमसे पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सॉल्व करने से, तो यहाँ पर देखेंगे कि बी का स्थान डी कैसे हो रहा है और सी का यहाँ पर आई कैसे हो रहा है। तो उसी प्रकार से जो तरीका आप इन दोनों में लगाएंगे वही सेम तरीका यहाँ पर लगाएंगे। अब दोस्तों अगर हम क्या करें यहाँ पर बी का जो है हम क्या करेंगे यहाँ पर नंबरिंग करेंगे, यानी कि B A B C D में कितने नंबर पे आता है, तो ए बी जो है दूसरे नंबर पे आता है, यानी कि ए एक नंबर पे आता है, बी दूसरे नंबर पे आता है, सी तीन नंबर पे आता है, इसी प्रकार से। तो यहाँ पर बी दोस्तों यहाँ पर दो नंबर पे आता है और बी का स्थान क्या हो रहा है यहाँ पर डी हो रहा है और डी का स्थान क्या होता है दोस्तों चार होता है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या हो, कैसे हो रहा है, अगर हम दोस्तों यहाँ पर दो का स्क्वायर कर देते हैं, दो का स्क्वायर करेंगे, दो का स्क्वायर कितना होता है यहाँ पर चार होता है। उसी सेम प्रकार से आप देखेंगे तो यहाँ पर सी दोस्तों कितने नंबर पे आता है, तीन नंबर पे आता है और तीन का आप स्क्वायर करेंगे तो नौ होता है और नौवें नंबर पे कौन सा अक्षर आता है तो आई आता है। तो यहाँ पर तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा और नौवें स्थान पे कौन सा अक्षर आता है तो आई आता है, तो आई यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर चार नंबर पे कौन सा अक्षर आता है डी आता है। तो उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर लॉजिक आपका क्लियर हो गया है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पर डी दोस्तों यहाँ पर दोस्तों चार नंबर पे आता है तो चार का हम स्क्वायर करेंगे तो चार का स्क्वायर कितना होता है यहाँ पर सोलह होता है और सोलहवें नंबर पे कौन सा अक्षर आता है तो पी आता है, तो यहाँ पर पी हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों पी हो जाएगा। देखेंगे दोस्तों पी किस ऑप्शन में है तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा।
प्रश्न नंबर सात है दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे यदि सितंबर का मान दोस्तों चौवन है, जनवरी का मान बयालीस है, दिसंबर का मान दोस्तों यहाँ पर अड़तालीस है, तो अगस्त का मान हमसे पूछ रहा है। तो अब आप कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को? तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये देखेंगे कि यहाँ पर सितंबर का मान दोस्तों ये चौवन किस प्रकार से है, जनवरी का मान दोस्तों यहाँ पर बयालीस किस प्रकार से है, दिसंबर का मान दोस्तों यहाँ पर अड़तालीस किस प्रकार से, उसी सेम प्रकार से दोस्तों जो तरीका इन तीनों में लगेगा वही सेम तरीका यहाँ पर भी लगेगा। अगर आप दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सितंबर में दोस्तों यहाँ पर देखेंगे सितंबर में कितने अक्षर दिए गए हैं, तो इन अक्षरों को आप काउंट कर लीजिए। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि दोस्तों यहाँ पर सितंबर में टोटल कितने अक्षर हैं तो नौ अक्षर हैं। तो नौ का अगर हम गुणा दोस्तों क्या कर देते हैं छः से कर देते हैं तो नौ छः चौवन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे चौवन लिखा गया है। उसी सेम प्रकार से हम क्या करेंगे, यहाँ पर नीचे वाले में देखेंगे कितने अक्षर हैं, तो नीचे वाले में दोस्तों कितने अक्षर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात अक्षर हैं। तो सात का गुणा भी हम क्या करेंगे छः से कर देंगे तो सात छः बयालीस हो जाएगा और बयालीस दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है। उसी सेम प्रकार से आप देखेंगे तो दिसंबर में कि दोस्तों कितने अक्षर दिए गए हैं, तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल इसमें कितने हैं आठ अक्षर हैं। तो आठ का गुणा भी हम क्या करेंगे यहाँ पर छः से कर देंगे तो आठ छः अड़तालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर अड़तालीस दे रखा है। उसी सेम प्रकार से आप देखेंगे अगस्त में कितने अक्षर दिए गए हैं, तो यहाँ पर दोस्तों अगस्त में छः अक्षर दे रखे हैं। तो यहाँ पर छः का गुणा हम क्या करेंगे छः से कर देंगे, तो छः चाह के कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर छत्तीस हो जाएगा। तो देखेंगे छत्तीस किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों आठवें प्रश्न को देखिए। आठवां प्रश्न दोस्तों एनालॉजी से संबंधित प्रश्न दिया गया है, तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो को रोक करके इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की प्रैक्टिस जरूर करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दिया गया है नौ गुणे दो का संबंध जिस प्रकार नौ गुणे नौ से है, उसी प्रकार हमें बताना है कि नौ गुणे पाँच का संबंध किससे होगा। अब आप सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले आप ये देखेंगे कि नौ गुणे दो का संबंध दोस्तों नौ गुणे नौ से किस प्रकार से है। तो यहाँ पर हम कैसे सॉल्व करेंगे, अगर दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे नौ का गुणा दो से करते हैं तो यहाँ पर अट्ठारह हो जाता है, और यहाँ पर नौ का गुणा नौ से करेंगे तो यहाँ पर इक्यासी हो जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर किया क्या है, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर अट्ठारह देखेंगे तो यहाँ पर एक आठ दिया है और यहाँ पर दोस्तों आठ एक दे रखा है। यानी कि दोस्तों इसमें क्या किया है, यहाँ पर दोस्तों अट्ठारह दो संख्याओं से मिलकर के बना है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर अगर हम आठ को पहले लिख देते हैं और एक को बाद में लिखते हैं तो यहाँ पर इक्यासी हो जा रहा है, जो कि दोस्तों यहाँ पर नौ का गुणा नौ से करने पर यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो उसी प्रकार हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे तो नौ का गुणा यहाँ पर पैंतालीस, यहाँ पर सॉरी नौ का गुणा हम क्या करेंगे पाँच से करेंगे तो नौ पच्चीस कितना हो जाएगा यहाँ पर पैंतालीस हो जा रहा है।
तो अब दोस्तों अगर हम क्या करेंगे, पैंतालीस यहाँ पर दो संख्याओं से मिलकर के बना है, तो क्या करेंगे हम इन संख्याओं को हम आपस में चेंज कर देते हैं। तो यानी कि पाँच को हम पहले लिख देते हैं और यहाँ पर चार को हम बाद में लिख देते हैं। तो यहाँ पर चौवन आगे वाले में आना चाहिए, यानी कि दोस्तों हम कितने का गुणा कितने में करें कि ताकि चौवन आ जाए। तो अगर हम दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, नौ का गुणा छः से कर देंगे, तो नौ गुणे छः करेंगे तो नौ छः चौवन होता है। तो यहाँ पर दोस्तों नौ का गुणा अगर हम क्या करेंगे छः से करेंगे तो नौ छः चौवन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे नौ गुणे छः किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों नवे प्रश्न को देखिए। नवा प्रश्न यहाँ पर मिसिंग नंबर से संबंधित प्रश्न दिया गया है, तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करें। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे लुप्त संख्या कहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन मार्क दिया गया है और इसी क्वेश्चन मार्क यहाँ दोस्तों कौन सी संख्या आएगी हमें बताना है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, तो सबसे पहले दोस्तों मिसिंग नंबर के क्वेश्चनों को सॉल्व करने का जो पहला तरीका होता है वो आप देखेंगे संख्याएं जिस तरफ ज़्यादा बड़ी होती हैं दोस्तों ज़्यादातर क्वेश्चन उसी तरफ से सॉल्व होते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि संख्याएं किस तरफ बड़ी हैं। तो अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर सोलह और यहाँ पर एक सौ छः, यहाँ पर हमें बड़ी संख्या देखने को मिल रही है। तो चलिए हम एक बार इसी तरफ से हम सॉल्व करते हैं। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर चार का यहाँ पर बारह चार कितना हो जाएगा, यहाँ पर सोलह हो जा रहा है। अगर यहाँ पर चार को और बारह को आपस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह चार सोलह हो जा रहा है। और दस को और यहाँ पर छियानवे को जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक सौ छः हो जाएगा। उसी प्रकार से क्या करेंगे यहाँ पर, अब छः को दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, छः और यहाँ पर दोस्तों अड़तालीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर जोड़ेंगे अड़तालीस और छः को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। तो ये देखेंगे दोस्तों चौवन किस ऑप्शन में है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पर हमें चौवन कहीं भी देखने को नहीं मिल रहा है। तो क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व नहीं होगा, अब कोई दूसरा तरीका लगाएंगे। अब दोस्तों क्या कैसे हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अब हम दोस्तों इस तरफ से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों अगर हम क्या करें, यहाँ पर चार का हम स्क्वायर कर देते हैं। चार का अगर हम स्क्वायर कर देते हैं, चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह होता है। और सोलह में से हम दस को माइनस कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर छः हो जाएगा। अगर आप चार का स्क्वायर करेंगे और चार का स्क्वायर सोलह होता है और सोलह में से दस को माइनस करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। उसी प्रकार से हम क्या करेंगे, यहाँ पर बारह का हम स्क्वायर करेंगे तो बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है। और एक सौ चौवालीस में से दोस्तों यहाँ पर छियानवे को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर अड़तालीस हो जाएगा। उसी सेम प्रकार से दोस्तों क्या करेंगे, अब सोलह का हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। सोलह का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, यहाँ पर सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है। और दो सौ छप्पन में क्या करेंगे हम, एक सौ छः को माइनस कर देंगे तो एक सौ छः को माइनस करेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, यहाँ पर हमें एक सौ पचास हो जाएगा। तो एक सौ पचास देखेंगे दोस्तों किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर।
दोस्तों आज का हमारा अंतिम प्रश्न है। अंतिम प्रश्न को सॉल्व करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से इन अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा विकल्प नहीं बनाया जा सकता। यहाँ पर दोस्तों हमसे क्या कह रहा है, कौन सा ऐसा विकल्प है जो नहीं बनाया जा सकता है इन अक्षरों का प्रयोग करके। तो यहाँ पर दिया गया है M U T A T E, यानी कि दोस्तों इन्हीं अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा ऐसा विकल्प है जो नहीं बनाया जा सकता। तो कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पर ई ए टी दिया गया है, तो पहले हम इसमें ढूंढेंगे ई ए टी है कि नहीं। तो यहाँ पर ई ए टी है, यानी कि दोस्तों पहला जो विकल्प है वो बनाया जा सकता है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर दूसरे विकल्प को चेक करते हैं, तो यहाँ पर टी ई ए टी दिया है, तो यहाँ पर टी, यहाँ पर टी ई ए टी दिया है, तो यानी कि दोस्तों विकल्प नंबर बी भी बनाया जा सकता है और ए बनाया जा सकता है। अब सी को चेक करते हैं, तो यहाँ पर एम यू टी ई दिया है, तो एम यू टी ई दिया है, यानी कि दोस्तों विकल्प नंबर सी भी बनाया जा सकता है। जब दोस्तों तीन विकल्प बनाए जा सकते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, एक जो बच रहा है वही आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एम डबल ई टी दिया है, तो यहाँ पर दोस्तों एम तो है लेकिन डबल ई नहीं है, तो इसलिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह प्रश्न भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।